इस वक्त आप आराम से बैठ कर इस वीडियो को देख रही हैं मगर मैं आपको कहूँ आज जिस जगहा पर आप अभी बैठे हो वो जमीन आज से करोणों साल पहले साथे आठ हजार डिगरी के तापमान से उबल रही थी या जिस जगहा पर आप बैठे हैं वो जगहा लाखों सालों तक बरव से ढकी होई थी ये दोनों बातें सच हैं इस पंदरह मिनट की वीडियो के अंदर आप प्रिथवी के 450 करोड साल के सफर को देखने वाले हैं जिस जगहा आज हमारा सोरे मंडल है वहाँ विभिन प्रकार की गैस और धूल के बादल हुआ करते थे वैज्यानकों के मताबिक इन धूल के बादलों से दूर एक तारा हुआ करता था वक्त के साथ साथ उस तारे की उर्जा कम होने लगी जिसके कारण उसके अंदर एक विशाल विसफोट हुआ विसफोट की वज़ा से अंतरिक्ष की ये धूल एक दूसरे से दबने लगी इस दोरान बादलों में स्थित धूल के कन दबाव और गर्मी के कारण बड़े उलकापिंड और पत्थरों में परिवर्तित हो चुके थे और इसी दबाव की बज़ह से इन बादलों में स्थित रेडियू एक्टिव पदार्थ ने ग्रैविटी का निर्मान किया इस ग्रैविटी के कारण बीच में हाइडरोजन और हिलियम एकठा होने लगे बीच के इस भ्यंकर दबाव के कारण एक विशाल विस्फोड हुआ और इसी विस्फोड के कारण हमारे सूरज का जन्म हुआ अंत्रिक्ष में फहले एस्ट्रोइड यानि शुद्र ग्रहों में भारी वजन की वज़ा से सूरज के करीब आकर सूरज की प्रक्रीमा करने लगे धीरी धीरे इनी एस्ट्रोइड में भारी टक्राव हुआ जिसके फलसवरूप मरकरी, विनस, अर्थ और मार्स जैसे ग्रहों का निर्मान हुआ वेग्यानिकों के मताबिक उस वक्त प्रिथ्वी और मार्स यानि मंगल ग्रह के बीच थिया नामक ग्रह सूरज की प्रक्रीमा किया करता था प्रिथ्वी पर ग्रैविची होने की वज़ा से सूरज की प्रक्रीमा करने वाले एस्टोयड अब प्रिथ्वी की प्रक्रीमा करने लगे और धीरे धीरे करोडों खालों तक ये प्रिथ्वी पर गिरते रहे और ऐसी घटना हमारे पडोसी ग्रह थिया पर भी हो रही थी जिसके कारण थिया प्रिथवी के और करीब आने लगा और आगर प्रिथवी से टकराया इस भयंकर टकराव की वज़ा से प्रिथवी के हिस्से कणव के रूप में अंतरिक्ष में फैल गए और एक रिंग्स की तरह प्रिथवी की प्रक्रिमा करने लगे इनी परिकर्मा करते हुए कणों में टकराव होने लगा जिसके कारण हमारे चांद का निर्मान हुआ उस वक्त प्रिथवी पर सिर्फ एक ही समोद्र हुआ करता था और वो था उननी सो डिग्री सेल्सियस की तापमान पर उबलते हुए लावे का उबल रही थी वो सारी चीजें जिसे आज आप अलग-अलग नाम से जानते हैं वक्त के साथ-साथ प्रिथवी धीरे-धीरे ठंडी हो रही थी जिसके कारण प्रिथवी के भरी तत्व जैसे धातू और रेडियू एक्टिव पदार्थ प्रिथवी के केंद्र में जाकर इकठा हो गए और हलके पदार्थ प्रिथवी की सतहा पर आ गए लाखों सालों तक प्रित्वी पर उलका पिंडों की बरसाथ हुई और इन गिरते हुए उलका पिंडों में जमा था नमक, मिनरोल्स और पानी करोडों सालों तक इन उलका पिंडों की बरसाथ होती रही और धीरे धीरे पृत्वी की उपरी सताहा पानी से ढखने लगी वैज्यानकों के मुताबिक यही वो वक्त था जब दूर गहरे पानी के अंदर निकलते जौला मुख्यों से पहली बार सुक्ष्म जीवों का निर्मान हुआ लाकों सालों बाद एक वक्त ऐसा आया जब पृत्वी की पूरी सताहा पानी से ढख चुकी थी हमारी पृत्वी के सबसे अंदर का कोर रेडियो एक्टिव पदाज से बने होने की वज़े से हर दम गर्म होता रहता है लेकिन जब भी पृत्वी की ओपनी जमीन ठंडी हो जाती है तब पृत्वी के अंदर की गर्मी बाहर नहीं निकल पाती जिसके कारण ज्वाला मुख्यों का निर्मान होता है और उस वक्त कुछ ऐसा ही हुआ पानी से ठकी हुई पृत्वी पर हजारों की दादात में ज्वाला मुख्यों निकलने लगे और आने वाले लाखों सालों तक इन ज्वाला मुख्यों का निकलना जारी रहा जिससे पानी के उपर जमीन का निर्मान हो रहा था इस वक्त भी प्रित्वी पर वातावर्ण ना होने की वचा से अंतरिक्ष से उलका पिंडों की बरसाथ हो रही थी आज से लगवग 300 करोड साल पहले प्रित्वी पर ऐसा वक्त आया जब प्रित्वी का वातावर्ण लगवग स्थिर होने लगा था ज्वाला मुखी निकलने धीरे हो गए थे और पित्वी का एक दिन बारहा घंटे का हुआ करता था साल बिचते गए और धीरे धीरे ये सुक्ष्म जीव विक्सित होते गए और समुहों में रहने लगे आज से लगभग 250 करोर साल पहले पहली बार पित्वी पर ऐसे जीमों का निर्मान हुआ जो जीने के लिए ये पाने के अंदर के मिनरल्स यानि खनिज पदार्थ और धूप का इस्तेमाल करते थे और मल त्यात के रूप में ऑक्सीजन बाहर निकालते थे इस वक्त तक पित्वी पर जादातर ज्वाला मुखी निकलने बंद हो चुके थे और इन माइक्रो बैक्टिरियास की वज़ा से वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ रही थी वातावरण में ऑक्सीजन बढ़ने की वज़ा से पित्वी का वायू मंदल बनना शुरू हुआ और आने वाले हजारों सालों तक वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती रही जिसकी वज़ा से पित्वी के ज़ादातर हिस्सों में ये सोक्षम जीव फैल गए हजारों सालों बाद एक वक्त ऐसा आया जब प्रिथवी में जादा ओक्सिजन बढ़ने के कारण ये सुक्षमजीव मरने शुरू हो गए उस वक्त तक प्रिथवी का वातावरन ठंडा होने के साथ साथ ओक्सिजन से भी भर चुका था जिसके कारण जमीन और वातावरन में स्थित आयरन यानि लोहे के मिंडरल्स पानी में स्थित ओक्सिजन से रियक्ट होने लगे और एक वक्त ऐसा आया जब प्रिथवी की जमीन आज के मार्स के जैसे लाल हो चुकी थी वक्त बीतने के साथ साथ धर्ती की टेक्टोनिक प्लेट्स में दरार होने लगी जिसके कारण प्रिथवी के अंदर का लावा जमीन की तरह कई लाकों सालों तक खुला उबलता रहा और यही वो कारण था, जिसके कारण प्रिथवी के वातावरण में कार्बन डाइकुसाइड की मातरा बहुत बढ़ गई, और प्रिथवी पर एसेड की वर्षा शुरू हो गई इसी ड्रेन की वज़ा से प्रित्वी का तापमान घटने लगा और तापमान इतना घटा कि प्रित्वी के उपर अस्तित पानी बर्फ में परिवर्तित होने लगा पृथवी पर पहली बार भयंग कर आई से जाया इस वक्त पूरी पित्वी सफेद बर्फ से ढख चुकी थी आप तोर पर जब धर्ती पर सूरज की किरणे गिरती हैं तब जमीन उन किरणों को सोख लिती है मगर क्योंकि पुरी पृत्वी बर्फ से ढख चुकी थी और क्योंकि बर्फ सफेद और चमकिली होती है जिसके कारण सूरत की किरने धर्ती पर गिरने के बाद वापस चली जाती थी इसी कारण से पृत्वी कई लाखों सालों तक बर्फ से ढखी रही मगर फिर से प्रिथवी के अंदर सित गर्मी ज्वाला मुखी के रूप में निकलنا शुरू हो गई और इन ज्वाला मुख्यों से निकलने वाली गर्मी ने वरफ को पिगलाना शुरू कर दिया इसी बीच प्रिथ्वी की गहराई में बचे कुछ सुक्ष्म जीव धीरे धीरे बदल रहे थे और अब वो ओक्सिजन को अपने शरीर को बड़ा और जटिल बनाने के लिए इस्तेमाल करने लगे थे इस बीच पानी में अलग से भी छोटे समुद्री पोधे निकलने शुरू हो चुके थे बाहर जैसे जैसे ज्वाला मुखी निकल रहे थे वैसे वैसे वातावरन कार्बन रैक्सराइड की वज़ा से गर्म हो रहा था वक्त के साथ-साथ बर्फ तो पिघलने लगी मगर धर्ती पर फिर से एसिट की वर्षा शुरू हो गई जिसके कारण फिर पित्वी ठंडी होने लगी और फिर पित्वी की ज़ादतर सताह बर्फ से ढग गई ऐसा बार-बार कई हजारों सालों तक होता रहा और इसी कारण से अब समुद्री जीव धीरे-धीरे वाधावरन के हिसाबसे विक्सित हो रहे थे इस बेच कई सारे जीव और समुद्री जंगल्स विलुपत हो गए मगर जो बच गए वो धीरे धीरे प्रिथवी के बदलते ताफमान के हिसाब से ढलते गए और अब हजारों सालों बाद समुद्री पेड बर्व की वज़ा से पूरी तरह से मरते या सूखते नहीं थे अब सूख्षम जीव समुद्री जीव बन चुके थे जब फिर से ज्वाला मुख्यों ने प्रिथवी की बर्व को पिघलाना शुरू किया तब ये समुद्री पेड जल्दी विक्सित होकर फैल गए धीरे धीरे वातावरण में ओक्सिजन की मात्रा बढ़ने लगी और प्रिथवी पर होने वाली एसिट की वर्षात कम होने लगी वातावरण में ओक्सिजन आने की वज़ा से प्रिथवी की ओजोन लेयर्स मोटी होने लगी और आज से लगबग 47 करोड साल पहले पृत्वी की उपरी सताह पर पहली बार मौसोस नामक प्लांट उगना शुरू हुआ वक्त के साथा जमीन पर अलग-अलग प्रकार के पोधे और पेड उगना शुरू हुए एक वक्त ऐसा आया जब जमीन के पेडों की लंबाई लगबग 80-100 फीट जितनी या आज की 5-6 मंजिला बिल्डिंग जितनी उची हो चुकी थी ये वो वक्त था जब समुद्री जानवर समुद्र से बाहर निकल रहे थे और जमीनी जानवरों में परिवर्तित हो रहे थे धर्ती की ज़्यादातर जमीन एक जगह इकठी हो चुकी थी जिसे आज हम पैंजिया महाद्वीव के नाम से जानते हैं प्रित्वी का वातावरन और तापमान लगबग स्थिर हो चुका था और अब करीब 21 से 23 घंटे का दिन हुआ करता था अब समुद्री जीव पानी से बाहर रहने लगे थे और वातावरन के हिसाब से उनके शरीर का रंग रूप बदल रहा था धीरे धीरे ये जमीनी जानवर डाइनोसोर्स में परिवर्तित हो गई जिन डाइनोसोर्स ने पेड पोधे ठाने शुरू कर दिये उनका शरीर लंबा और विशाल रूप से विक्सित होने लगा कुछ डाइनोसोर्स शिकार किया करते थे इसके कारण वे छोटे और तेज होते चले गए प्रित्वी की उपनी जमीन एक जगह एकठी होने के कारण ज्यादातर जमीन रिगिस्तान और बंजर हो चुगी थी ज्यादातर जंगल समुद्र के करीब हुआ करते थे जिसमें डाइनोसोर्स रहा करते थे आज से लगभग 20 करोड साल पहले पैंजिया महाद्वीप टूपना शुरू हो गया पैंजिया के विभाजित होने की वज़ा से प्रित्वी की ज्यादातर उपनी जमीन पानी के संपर्क में आने लगी जिसके फलसवरूप प्रित्वी पर हर्याली बढ़ती गई जिस वज़ा से डाइनोसोर्ज और ज्यादा विभिन और विशाल होते चले गए डाइनोसोर्ज ने आने वारी लगभग 20 से 30 करोड सालों तक प्रित्वी पर राज किया उस वक्त डाइनोसोर्ज समुद्र से लेकर जमीन और आस्मान तक पूरी प्रिथवी पर राज किया करते थे इस दोरान अफरीका से टूटा भारत सीधे आकर आज के तिबबत से टकराया और इस टकरा की वज़ा से हिमालय का निर्मान हुआ आज से लगभग 6 करोड साल पहले प्रिथवी के तरफ आज के माउंट एवरेस्ट से भी बड़ा लगभग 4.5 लाख करोड किलो जितना वजनिया उलका पिंड लगभग 80,000 किलो मीटर प्रति गंटे की स्पीड से प्रिथवी के तरफ आ रहा था प्रिथवी की सताहत को छूते ही उसमें भयंकर आग लगी और वो जलते हुए सीधा प्रिथवी से टकराया इस टकराव से निकलने वाली उर्जा आज के 10 करोड परमानु बंप एक साथ फटने के बराबर थी जहां ये उलकापिंडगीरा वहां के चानवर और पेड तुरंक भाब बनकर चल गए गिरते ही प्रिथवी पर पूरी तरह धूल फैलने लगी समूत्र में भयंकर बाढ़ आने लगी भुकंप और आग ने प्रिथवी को जलाना शुरू कर दिया कुछ ही गंटों में पूरी प्रिथवी के बातावरण में हानिकर्क गैस और धूल की वज़ा से प्रिथवी नर्क हो चुकी थी दैनोसोर्ज, घूटन, आग और भुकमरी से पूरी तरह विनुप गए इस वक्त हमारे पूरवज जमीन के अंदर रहा करते थे जिसके कारण वो इस विशाल प्रालय से बच गए प्रिथवी का वातावरण पूरी तरह से काला और अंधेरा हो चुका था जिससे धूप भी जमीन तक नहीं पहुँच पा रही थी प्रिथवी के पेड और जादा तर जानवर विलूप्त हो गए वातावरण में धोल और हानी कारग गैस के कारण प्रिथवी पर फिर से इंसीड की वर्षा शुरू हो गई और फिर प्रिथवी ठंडी होकर बर्फ से ढग गई लेकिन इस बार प्रिथवी की बर्फ लाखों सालों तक नहीं जमी रही और 80-90,000 साल बाद ये बर्फ पिघलनी शुरू हो गई जैसे ही धर्ती पर वातावरण फिर से पहले जैसा होने लगा वैसे ही ये छोटे जीव जमीन से बाहराना शुरू हो गई उस वक्त प्रिथवी की बर्फ पिघलनी शुरू ही होई थी जिसके कारण एफरिका में घने ठंडे जंगल हुआ करते थे और इसी बीच ये जमीनी जीव बंदरों में परिवर्तित हुए मगर जैसे जैसे प्रिथवी गर्म होने लगी वैसे वैसे एफरिका के ये जंगल सुखने लगे जंगल की चीजें खाने वाले बंदरों को खाने की कमी होने लगी खाने की तलाश में इन बंदरों ने अपने पैरों पर चलना श्रू कर दिया जिससे उन्हें दूसरे जानवरों के शिकार करने में मदद मिलती थी धीरे धीरे बंदर एप्स यानि वानर में परिवर्थित हुए खाने की तलाश में ये एप्स प्रिथवी के दूसरे हिसों में फैलने लगे और धीरे धीरे उनके शरीर का रंग रूप वहां के मौसम के हिसाब से बदलता गया वक्त के साथ साथ हम आदिवाजी बने हमने हत्यारों से लेकर आग का अविशकार किया हम धीरे धीरे इनसान के रूप में विक्सित हुए हमने धर्म से लेकर परिवार भाशा और संस्कृती का निर्मान किया और वक्त के साथ साथ हम विक्सित होते चले गए और आज हम इस पृत्वी की सबसे विक्सित प्रजाती बन चुके हैं पृत्वी को आज के जैसे बनने में लगभग 450 करोड साल का वक्त लगा है और हमें एक छोटे जमीन में रहने वाले जानवर से इंसान बनने में कई लाखों सालों का मगर हमने इन सो सालों में जितना पृत्वी को गंदा और तबाह किया है उतना आज तक किसी भी प्रजाती ने नहीं किया होगा हम फिर से धर्ती को गर्म कर रही हैं और कार्बन डाइक्साइड की मातरा बढ़ा रही है वैज्यानिकों का मानना है कि प्रित्वी पर फिर से विशाल परिवर्तर होने वाला है भविश्य में प्रित्वी कैसी होगी जानेंगे हमारी अगली वीज़ा प्रित्वी कैसी है